नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों, हम लोग शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। इसके क्रम में हमने कई वीडियो अपलोड कर दिए हैं और कई वीडियो अपलोड करना बाकी है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे शिक्षण विधियाँ। ये शिक्षण कौशल का एक टॉपिक है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में शिक्षण विधियों को हम कंप्लीट पढ़ लेंगे। इसमें मैंने टॉप 25 क्वेश्चन सेलेक्ट किए हुए हैं। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आपको शिक्षण विधि में कुछ और भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी शिक्षण विधि के एक वीडियो में मैंने सारा कुछ आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बता दिया जो क्वेश्चन पेपर में आ सकता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को ध्यान से देखें और पूरा अंत तक देखें ताकि एक एक शिक्षण विधि के बारे में आपको अच्छे से पता चल जाए। दोस्तों, सबसे पहले ये समझ लें शिक्षण विधि क्या होता है। दोस्तों, जिस टेक्निक से, जिस विधि से शिक्षक कक्षा में पढ़ाता है वो होती है शिक्षण विधि। हर प्रकार की, कई प्रकार की शिक्षण विधियाँ होती हैं, जिनमें से हम जो इम्पोर्टेंट हैं वो हम यहाँ पर आज चर्चा करेंगे और इन्हीं में से कोई एक ना एक आपकी शिक्षण विधि के बारे में परीक्षा में पूछ लिया जाएगा और इस वीडियो से ही क्वेश्चन आएगा, ध्यान रखिएगा और इस वीडियो को एकदम ध्यान से देखिए। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक। पहला प्रश्न क्या है? शिक्षण की सर्वाधिक प्रचलित विधि कौन सी है? पाठ्य पुस्तक विधि। इसमें क्या होता है, जो शिक्षक होता है वो पाठ्य पुस्तक का अध्ययन कराता है और उसका मतलब समझाता है और फिर उसके बाद छात्रों से भी बोलता है कि बारी बारी से सभी छात्र पाठ्य पुस्तक का अध्ययन करें। ये होती है पाठ्य पुस्तक विधि। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण में किस विधि, किस शिक्षण विधि का प्रयोग होता है? भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक विधि, मतलब जैसे हिंदी का है तो हिंदी का पाठ हमें पढ़ना है, पाठ पढ़ा, शिक्षक ने स्वयं पढ़ाया, फिर उससे क्वेश्चन आंसर करवाए, फिर छात्रों से पढ़वाया ताकि छात्रों के दिमाग में एकदम अच्छे से सेट हो जाए। ये होती है पाठ्य पुस्तक विधि जो भाषा शिक्षण में सबसे ज़्यादा प्रयोग की जाती है। अगला प्रश्न देखिए, किस शिक्षण विधि में श्रवण कौशल का विकास होता है? उत्तर है आपका व्याख्यान शिक्षण विधि। इस शिक्षण विधि में क्या होता है, शिक्षक आता है और अपने टॉपिक पर लेक्चर देता है, व्याख्यान करता है और चला जाता है। इससे क्या होता है, जो जब शिक्षक भाषण दे रहा होता है, जब किसी टॉपिक के बारे में अच्छे से बता रहा होता है तो छात्र ध्यानपूर्वक सुनते हैं, जिससे क्या होता है, छात्रों के श्रवण कौशल का विकास होता है। वो होती है आपकी व्याख्यान शिक्षण विधि। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, उच्च कक्षाओं में किस शिक्षण विधि का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है? तो वो आपका है व्याख्यान शिक्षण विधि। क्या होता है, देखिए, व्याख्यान शिक्षण विधि सिर्फ बड़ी कक्षाओं में ही प्रयोग किया जाता है। छोटे बच्चे इतना ध्यान से शिक्षक की ओर नहीं देख पाते, नहीं उसको सुन पाते कि क्या शिक्षक बोल रहा है। छोटे बच्चे तो उनको तो इंडिविजुअली उनको ध्यान देना पड़ता है, और जो व्याख्यान शिक्षण विधि वो बड़े क्लास के लिए है, बड़े शिक्षक आता है, भाषण देता है, किसी बिंदु पर, किसी टॉपिक पर, किसी पार्ट पर भाषण देकर अपना चला जाता है, तो वो होता है बड़े क्लासेस के लिए ज़्यादा उपयोगी होता है व्याख्यान शिक्षण विधि। अगला प्रश्न क्या है, किस शिक्षण विधि में पहले उदाहरण फिर नियम बताए जाते हैं? तो वो आपकी है आगमन शिक्षण विधि। उदाहरण फिर नियम, तो ये हो गया आगमन, और पहले नियम फिर उदाहरण, तो वो होती है निगमन। तो देखिए नी से नियम और नी से निगमन, ध्यान रखिएगा। अगर नियम पहले हो और उदाहरण बाद में हो तो नी से निगमन और नी से नियम, याद रखिएगा ये ट्रिक है। नियम अगर पहले आ रहा है तो देखिए नी से नियम हो रहा है और नी से निगमन, याद रखिएगा। इसका जस्ट अपोजिट कर देंगे तो आपका आगमन शिक्षण विधि, उसमें क्या है, उसमें पहले उदाहरण है और फिर उसके बाद नियम है, तो वो आपका आगमन हो गया। ठीक है, समझ गए, मैंने ट्रिक बता दी, याद रखिए। नी से निगमन और नी से नियम, याद रखिएगा। अगला देखिए, तर्क के आधार पर किसी निष्कर्ष पर पहुंचना किस शिक्षण विधि की विशेषता है? तो वो आपका आगमन शिक्षण विधि की विशेषता है। पहले तर्क दिया जाता है फिर निष्कर्ष पर निकला जाता है। मतलब पहले किसी चीज़ को अच्छे से अध्ययन कर लिया, नियम दे दिया, उसके बारे में पढ़ लिया, फिर उसके बाद निष्कर्ष पर पहुंचना आगमन शिक्षण विधि की विशेषता है। आगे बढ़ते हैं, आगमन विधि के विपरीत कौन सी विधि कार्य करती है? तो दोस्तों वो है निगमन शिक्षण विधि। मैंने अभी आपको बताया, पहले नियम फिर उदाहरण होता है निगमन शिक्षण विधि में, नी से नियम नी से निगमन। और आगमन में क्या होता है, पहले उदाहरण फिर नियम, समझ गए। तो ये जस्ट अपोजिट है दोनों। आगे बढ़ते हैं, सामान्य से विशिष्ट की ओर किस विधि में होता है? वो है आपकी निगमन शिक्षण विधि। इसका भी मैं आपको बता दूं, ट्रिक मैंने खुद बताई है, आप याद कर देंगे। देखिए विशिष्ट, देखिए बाद में आ रहा है विशिष्ट, जो बाद में आएगा वही शिक्षण विधि होगा। देखिए ध्यान रखिए, जहाँ पे सामान्य से विशिष्ट हो और विशिष्ट से सामान्य हो उसमें बाद वाला लेना है, और जो नियम और उदाहरण वाला है उसमें नियम पहले आ रहा है तो निगमन, याद रखिएगा। देखिए देखिए इसमें सामान्य से विशिष्ट वाला जो है उसमें देखिए विशिष्ट, वी में देखिए कहा है की मात्रा, छोटी की मात्रा है, तो ये निगमन, ये देखिए छोटी की मात्रा है, ठीक है, समझ गए। वी से देखो, वी में छोटी की मात्रा है, नी में छोटी की मात्रा है, दोनों नी और वी याद रखिएगा इसे, जो बाद में आए विशिष्ट निगमन, विशिष्ट निगमन। अब अगर इसी को जस्ट अपोजिट कर दें, अगर मान लो हम कर दें, ये तो सामान्य से विशिष्ट है, अगर हम करते हैं विशिष्ट से सामान्य, तो देखिए सा आ की मात्रा आ रही है, तो वहां पे कौन सी विधि होगी, आगमन विधि। देखिए आर है, बड़ा आ की मात्रा है, इसमें भी बड़ा आ की मात्रा आ रही, तो ऐसे याद रख लीजिएगा। जब सामान्य से विशिष्ट हो तो सा, सा देखिए बड़े आ की मात्रा आ रही है, तो सामान्य से विशिष्ट, तो वहां पर जो बाद वाला देखिए विशिष्ट है, वी छोटी ई की मात्रा है और निगमन में भी छोटी ई की मात्रा है, नी। इससे याद रखिएगा, वी और नी याद रखिएगा, समझ गए होंगे, सामान्य से विशिष्ट निगमन विधि। आगे देखिए, खेल विधि के प्रतिपादक कौन है? हेनरी कोल्डवेल कुक, मैंने पहले भी बताया हुआ है। इसमें खेल के माध्यम से शिक्षा दी जाती है। निरीक्षण प्रविधि के द्वारा प्राप्त किया गया ज्ञान कैसा होता है? तो वो होता है स्थायी ज्ञान होता है। हम किसी भी चीज़ का निरीक्षण करके उसका अध्ययन करते हैं। मान लीजिए हमें ताजमहल के बारे में अध्ययन करना है तो हम स्वयं ताजमहल जाकर उसका अध्ययन करेंगे, वो होता है निरीक्षण प्रविधि। मतलब वहाँ स्वयं जाकर उसका निरीक्षण करना, फिर अध्ययन करना। तो ऐसा ज्ञान जो होता है वो स्थायी ज्ञान होता है, एकदम दिमाग पर छा जाता है। प्रश्नोत्तर प्रविधि के प्रतिपादक कौन है? सुक्रोत, सुकरात। इसमें क्या होता है, इस विधि में सिर्फ छात्रों से प्रश्न किए जाते हैं और उनसे उत्तर प्राप्त किए जाते हैं। अगर वो नहीं बता पाते हैं तो उनके डाउट्स क्लियर किए जाते हैं। आगे देखिए, अगला प्रश्न है, अनुसंधान प्रविधि, ह्यूरिस्टिक विधि, खोज विधि, तीनों एक ही नाम है, याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। इन तीनों के प्रतिपादक आर्मस्ट्रांग, मैंने बताया था पिछले वीडियो में, जिसकी आर्म स्ट्रांग होगी वही खोज कर पाएगा। आगे देखिए, खोज विधि किन कक्षाओं के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो उच्च कक्षाओं के लिए। समझ गए आप। ये खोज विधि क्या है? ये किसी भी चीज़ के बारे में शोध करना, रिसर्च करना, ये होती है खोज विधि। ये दरअसल सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है विज्ञान के शिक्षण के लिए, सर्वाधिक होती, सर्वाधिक उपयुक्त है खोज विधि, ध्यान रखिएगा। आगे देखिए, किस शिक्षण विधि में पाठ को इकाइयों में विभाजित करके पढ़ाया जाता है? इकाई शिक्षण विधि, जिससे पाठ लंबा है या टॉपिक लंबा है उसको छोटी-छोटी इकाइयों में विभाजित कर दिया, जिससे छात्र बोर नहीं होते हैं उस पाठ को पढ़ते वक्त और वो ज़्यादा अच्छे से उस पाठ को पढ़ पाते हैं, उसमें रुचि बनी रहती है छात्रों में उस पाठ के प्रति। आगे देखिए, अगला प्रश्न क्या है, कौन सी शिक्षण विधि स्वनिर्देशन पर बल देती है? वाद विवाद शिक्षण विधि स्वनिर्देशन पर बल देती है। अगला देखिए, किस शिक्षण विधि में कभी-कभी छात्र निरंकुश हो जाते हैं? वाद विधि में, वाद विवाद विधि में छात्र कभी-कभी निरंकुश हो जाते हैं, क्योंकि क्या होता है, कोई छात्र किसी की बात से सहमत है, कोई छात्र किसी की बात से नहीं सहमत है। कभी-कभी छात्रों के बीच अभद्रता का माहौल हो जाता है या लड़ाई दंगा होने की आशंका रहती है। ये इसमें क्या है, कभी-कभी छात्र निरंकुश हो जाते हैं, टीचर की भी नहीं सुनते, आपस में ही भिड़ जाते हैं। वाद विवाद विधि में ऐसा होता है, ठीक है। आगे देखिए, किस शिक्षण विधि को सहकारिता शिक्षण के नाम से भी जाना जाता है? वो है आपका दलीय शिक्षण विधि। दलीय शिक्षण विधि में क्या होता है, एक से अधिक शिक्षक जब पढ़ाते हैं, उनका दल होता है शिक्षकों का, तो उस शिक्षण को दलीय शिक्षण विधि कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, किस शिक्षण विधि में ज्ञानेंद्रियों के शिक्षण पर बल दिया जाता है? तो ये मैंने पिछले वीडियो में बताया था, मांटेसरी शिक्षा पद्धति पर ज्ञानेंद्रियों पर बल दिया जाता है। आगे देखिए, शिक्षा की पंचपदीय प्रणाली का विकास किस विद्वान ने किया? तो वो है आपके हर्बर्ट जी। अगला प्रश्न क्या है, किस प्रविधि के माध्यम से छात्र विशिष्ट से सामान्य की ओर अग्रसर होते हैं? मैंने अभी बताया था, जब विशिष्ट और सामान्य की बात आ जाए तो बाद वाला देख लीजिए। देखिए सा, सा में कौन सी मात्रा आ रही? बड़े आ की मात्रा, और ये देखिए बड़े आ की मात्रा। आगमन विधि, निगमन तो हो नहीं सकता क्योंकि निगमन में तो छोटी ई की मात्रा आ रही है, नी, और इसमें देखिए आगमन आ बड़ा आ की मात्रा, तो आ और सा याद रखिएगा। अगला प्रश्न क्या है, बाल उद्यान शिक्षण विधि के प्रवर्तक का नाम बताओ। फ्रोबेल, मालूम है आपको। योजना पद्धति के प्रतिपादक का नाम बताओ, किलपैट्रिक। ठीक है, योजना पद्धति या प्रोजेक्ट मेथड दोनों एक ही चीज है, वो इंग्लिश नेम है, ये हिंदी नेम है। अगला देखिए, आगमन निगमन विधि के प्रतिपादक के नाम क्या है? अरस्तु। आगमन और निगमन विधि दोनों के अरस्तु हैं। 24 नंबर, डाल्टन विधि के प्रतिपादक कौन है? हेलेन पार्कहर्स्ट, कुमारी हेलेन पार्कहर्स्ट, याद रखिएगा। प्रश्न संख्या 25, संवाद विधि के जनक कौन है? उत्तर है प्लेटो। दोस्तों ये टॉप 25 क्वेश्चंस हैं शिक्षण विधियों से। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के अलावा आपको कोई प्रश्न नहीं आएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। आज के विशेष प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आज का विशेष प्रश्न है, विज्ञान शिक्षण के लिए सर्वोत्तम शिक्षण विधि कौन सी है? इस प्रश्न का सही उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। शिक्षक भर्ती परीक्षा 2019 के लिए अति महत्वपूर्ण वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, मैं उन्हें उन्हें देखना ना भूलें। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का निशान जरूर दबाइए। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।